करेंब चो पबलिक तो आज हम करने वाले हैं डबल इंटिग्रल के एक्सामपल तो देखते हैं कौन सा एक्सामपल हमको दिया गया है क्या आज हमको डबल इंटिग्रल के एक्सामपल दील है उशलीड इंटिग्रेशन लिमिट सीरो टू उर्वैंड इंटिगेशन लिमिट सीरो टू अजै garant शेड दिये नेक्साब ऑफंड शार प्लस जैए क्से ब comport knowledge है क्सीक्साइब सबसे पहले हम integration करेंगे with respect to dy उसके बाद integration करेंगे with respect to dx तो देखते हैं कैसे करेंगे सबसे पहले तो question क्या है हमारे plus integration 0 to 1 यानि जो पहली वाली limit है वो आपकी limit हो जाएगी for the dx यानि जो सेकेंड वाली limit है यानि 0 to under root 1 plus x square यह हो जाएगी for dy याद रखना यह जो वाली limit है वो is equal to क्या dy होती है चलिए देखते हैं solution सबसे पहले तो question लिखते है उसके बाद आयेगा हमारे पास formula क्या है दोनों को individual लिखते हैं यानि 1 plus x square को एक में लिखते हैं और y square को एक में लगते हैं अभी हमने ऐसा क्यों किया है क्योंकि हमारे पास formula क्या है यहां पर पूरा x क्या है हमारे पास 1 plus x square तो इसका हम एक पाल रूट ले लेते हैं और square ले लेते हैं हमने क्या किया integration 0 to 1 limit 0 to under root 1 plus x square dy सबसे पहले integration करेंगे dy का उसके लिए हमने यहां पर ले लिया अंडर रूट 1 plus x square यानि उसका square plus y square वीस वाली question में कोई change नहीं होगा लेकिन हमको जो answer चाहिए वो मिल जाए अभी 1 upon x square plus y square का integration होता है 10 inverse y upon x y की जगा पे तो y और x की जगा पे है 1 upon x square अंडर रूट यानि लिख लिया अंडर रूट 1 plus x square तो हमारा यहां पर हो गया integration 0 to 1 1 upon 1 plus x square 10 inverse y upon अंडर रूट 1 plus x square इसका integration होता है 1 upon x 10 inverse y upon x जगा पे हमने लिख लिया अंडर रूट 1 plus x square 10 inverse y अंडर रूट 1 plus x square अभी लिमित कोट करेंगे यानि अपर लिमित माइनस लोड लिमित सबसे पहले अपर लिमित यानि की 1 plus x square का रूट यानि इंटेरेशन 0 to 1 1 upon अंडर रूट 1 plus x square 10 inverse अंडर रूट 1 plus x square अपर रूट 1 plus x square माइनस 10 inverse लोड लिमित यानि 0 upon अंडर रूट 1 plus x square dx यह वाली टम हो जाएगी 1 यानि इंटेरेशन 1 upon अंडर रूट 1 plus x square 10 inverse 1 minus 10 inverse 0 10 inverse 1 की value होती है pi by 4 और 10 inverse 0 की value होती है 0 यानि इस value की नेगलिजेबल है यानि pi by 4 constant है बाहर लिख लिया integration 0 to 1 1 upon अंडर रूट 1 plus x square अभी अंडर रूट 1 plus x square उसका integration क्या होता है pi by 4 इसका integration 1 upon x का होता है log x plus अंडर रूट 1 plus x square limit है 0 to 1 limit put कर देंगे अपर limit minus lower limit चले pi by 4 log 1 plus under root 1 plus 1 यानि 2 तो अंडर रूट 2 minus log 0 plus under root 1 plus 0 यानि log 1 इसको हम ऐसा लिख सकते है pi by 4 log 1 plus under root 2 into 1 upon 1 यानि upon 1 में लिखा तो कोई फरक नहीं पड़ेगा यानि हमारा आंसर क्या होगा y by 4 log 1 plus under root 2 ये होगा हमारा final answer for the limit 0 to 1 and for the y limit 0 to under root 1 plus x square dy dx upon 1 plus x square plus y square का answer ये होगा है